जो स्वर्ग सिधार यात्रा की बात करते हैं तेजस्वी जी, पहले वो अपना पासपोर्ट रिन्यूअल करवा लें, उनको हनीमून जाना है, उसके लिए बेचैनी है उनको, पहले वो करवा लें और पूरे विपक्ष के लोग उनका पासपोर्ट का डेट तो रिन्यूअल करवा लें, फिर राजनीति में रिन्यूअल की बात करेंगे। राजनीति के रिन्यूअल में वो तो चौराहे पे खड़े हैं।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। Patna जिलाध्यक्ष का चुनाव संपन्न हो गया है। बता दें कि स्तुति कुमारी नई जिलाध्यक्ष चुन ली गई हैं, लेकिन इस सब के पीछे यानी कि पर्दे के पीछे के खेल की हम बात करें तो जीवन कुमार का नाम सामने आ रहा है। ऐसे में आज खुद जीवन कुमार हमारे साथ जुड़े हैं, उनसे ही जानते हैं कि क्या है ये पूरा खेल, क्या कुछ हुआ पर्दे के पीछे।
देखिए, मैं तो नहीं जानता हूँ कि पर्दे के पीछे क्या चल रहा है नहीं चल रहा, लेकिन मेरे दिमाग में बस इतना ही था कि जनता से मैंने कुछ कमिटमेंट्स किए थे और जनता के कमिटमेंट्स को पूरा करने के लिए हम चाहते थे कि Patna जिला में कोई वैसा अध्यक्ष बने जो Patna के विकास को बाधित न करे और Patna का विकास निरंतर चलता रहे। और जब इसी क्रम में मैंने देखा कि स्तुति गुप्ता एक अच्छी उम्मीदवार है, तो मैंने प्रण लिया और मैंने ठान लिया कि उसको किसी भी हाल में जनता के लिए जिला अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठाना उचित रहेगा और इस फैसले के साथ मैं आगे बढ़ गया। और निश्चित रूप से मैं ये कह सकता हूँ कि चुनाव संपन्न होने के 10 दिन पहले हमने अपने Facebook के माध्यम से भी लोगों को बता दिया था कि स्तुति गुप्ता ही आने वाले समय में Patna जिला परिषद के अध्यक्ष रहेगी और आपके सामने रिजल्ट है।
जी, आ, लेकिन आ, कहने आ, में यानी कि आ, सुनने में ये आ रहा है कि स्तुति कुमारी को जिताने में आपने अपनी पूरी आ, ताकत झोंक दी।
देखिए, ये तो जनता सोचती है कि कौन ताकत लगाया कौन ताकत नहीं लगाया, लेकिन मेरा इतना ही कहना है कि मेरा जो कमिटमेंट जनता के प्रति था और उसको कैसे पूरा करें मेरे दिमाग में चल रहा था, उसको पूरा करने के लिए मैं स्तुति गुप्ता के पीछे खड़ा हो गया और जहाँ तक हो सका हमसे मैंने मदद किया और उनको आज कुर्सी पर देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है। एक अच्छे, एक अच्छे व्यक्ति को, एक पढ़े लिखे व्यक्ति को कोई भी जब कुर्सी पर देखता है तो उसे खुशी होती है। उसी तरह से मुझे भी आज उनको कुर्सी पर देख के खुशी हो रही है और निश्चित रूप से कोई ना कोई तो किसी को सपोर्ट करता है, भले वो मैं हूँ कोई हो, ऐसा नहीं है, हमारे साथ और भी लोग हमारे टीम में थे जो उनको मदद कर रहे थे। हाँ, ये है कि जनता हमको पहले से जानती है, चूँकि कहीं ना कहीं समाज में हमारा कनेक्शन पहले से रहा है और जिला परिषद से मेरा जुड़ाव पहले से रहा है, इसलिए जानते थे। और निश्चित रूप से मैं ये कह सकता हूँ कि 10 दिन पहले ही हम लोगों ने इसकी पूरी पटकथा रच दी थी कि हर हाल में स्तुति गुप्ता ही चुनाव जीतेगी, चूँकि उसका व्यवहार भी और हर तरह से वो सक्षम थी। जी।
आ, तो आप बात करें तो आपकी पत्नी जिला परिषद का चुनाव हार गई, फिर अध्यक्ष के लिए लॉबिंग की जरूरत क्यों पड़ी?
देखिए, ये हार जीत का राजनीति में खेल चलते रहता है। मेरे कुछ पारिवारिक कारण थे, मेरी उस कारण से मैं चुनाव में समय नहीं दे पाया। और जब उस पारिवारिक उलझन से घर में मेरी माता जी का तबीयत बड़ा सीरियस था तो तीन महीना हम उनको लेके बराबर घर से बाहर ही रहे और बारह तेरह दिन पहले जब चुनाव में आए तब तक खेल चुनाव का लोगों ने बिगाड़ चुका था। तो उससे बड़ी ऐसा नहीं है कि उसको इस रूप में देखा जाना चाहिए। हाँ, ये ज़रूर है कि राजनीति में कई तरह के स्टेटमेंट्स चलते रहते हैं, तो ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए ठीक है, तो इन सबसे परे हट के बात अगर bihar की राजनीति की करें तो इस वक्त मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समाज सुधार यात्रा पर निकले हुए हैं और आ, आ, हमेशा ही सीएम नीतीश कुमार पर हमलावर होने वाले tejashwi yadav ने कहा है कि ये समाज सुधार यात्रा नहीं बल्कि स्वर्ग सुधार यात्रा है। इस पे क्या कहना है?
देखिए, आदरणीय मुख्यमंत्री जी के बारे में इतना बोलूँगा कि पिछले पंद्रह सालों से जो उन्होंने bihar में काम किया है, मुझे याद है वो दिन जब 2005 में पहली बार सरकार बनी थी तो मैं खुद भी पाँच-पाँच सुरक्षा गार्ड लेकर चलता था। आज मैं बिना सुरक्षा गार्ड के कभी कभी ऐसा लगा मुझे तो एक आध मैं ले लिया और मैं चलता हूँ पूरे bihar में। तो अब सोचिए कितना बदलाव लाया उन्होंने, उनके चलते पूरे bihar में कितनी बदलाव आई कि मैं खुद वो व्यक्ति हूँ जो पांच सुरक्षा गार्ड के पहले हम चलते नहीं थे, मेरी गाड़ी में पांच सुरक्षा गार्ड होते थे और मैं खुद होता था साथ में, और एक आध लोग मेरे साथ जो काम करने वाले लोग थे, मेरे टीम के लोग थे। आज मैं खुद एक सुरक्षा गार्ड, वो भी आवश्यकता पड़ने पर मैं लेता हूँ, नहीं तो मैं खुद ही चलता हूँ, अपने साथ के टीम के लोग होते हैं। तो कितना बदलाव किया उन्होंने। तो जो स्वर्ग सुधार यात्रा की बात करते हैं तेजस्वी जी, पहले वो अपना पासपोर्ट रिन्यूअल करवा लें, उनको हनीमून जाना है, उसके लिए बेचैनी है उनको, पहले वो करवा लें और पूरे विपक्ष के लोग उनका पासपोर्ट का डेट तो रिन्यूअल करवा लें, फिर राजनीति में रिन्यूअल की बात करेंगे। राजनीति के रिन्यूअल में वो तो चौराहे पे खड़े हैं, अब जनता उनको देख कहाँ रही है, उनके तरफ जनता का कोई मूड कहाँ है देखने का। जनता जानती है कि नीतीश कुमार ही यहाँ, यहाँ पर हैं जो जनता के विकास के बारे में सोचती है और वो विकास उनका सब देख चुकी है पहले भी। जी
तो tejashwi yadav ने आ, कई बार, ऐसा कोई पहली बार नहीं है, उन्होंने कई बार ये कहा है कि चाहे भ्रष्टाचार का मामला हो, अपराधियों के संरक्षण का मामला हो, हर मामले में सीएम नीतीश कुमार के शासनकाल में अपराधी चरम पे है, सभी का संरक्षण खुद नीतीश कुमार ही करते हैं।
देखिए, मैं इसमें एक घटना के बारे में जिक्र करना चाहूँगा कि हमारे ही यहाँ एक राघवेंद्र जी मंत्री हुआ करते थे और जब उनका भगना का अपहरण हुआ था तो नीतीश कुमार ने दो सौ आदमी की गिरफ्तारी करवाई थी और वो एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम था। तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को रोकने के लिए, चाहे वो शहाबुद्दीन के द्वारा हो, चाहे वो किसी के द्वारा हो, तो एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को रोकने के लिए उन्होंने पूरा कदम उठाया। और आज मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि bihar में किसी भी प्रकार की कोई ऑर्गेनाइज्ड क्राइम नहीं हो रही है, संगठित अपराध नहीं हो रहा है। पहले किसी को किडनैप दो लाख में करता था कोई और तीन लाख में बेचता था उसको, और फिर अगला उसको दस लाख में बेचता था और अगला पच्चीस लाख में बेचता था। तो इस तरह से एक, एक गिरोह, ये सारे गिरोह के लोग एक बिजनेस की तरह उसको कर रहे थे अपहरण। आज वो चीज़ नहीं है। आज जनता को ये बात नहीं भूलना चाहिए कि वो दिन फिर भी जो है, अब वो दिन आ, आ, क्या था और आज क्या दिन है, ये नीतीश कुमार का दिन है। तो मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि ऐसा मेरे जीवन में इतना बढ़िया सी, इतना बढ़िया सीएम मैंने पहली बार देखा है और जनता ने भी देखा है।
तो लोगों को बोलने की आदत है, लोग कुछ भी अनाप शनाप बोलते रहते हैं। मैं तो मानता हूँ कि ऐसा मुख्यमंत्री कब होगा मुझे नहीं पता है, लेकिन वर्तमान में एक अच्छे मुख्यमंत्री के रूप में bihar में अभी हमें मिला है, उन्हें हमें आदर करना चाहिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया जीवन जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये थे हमारे साथ jivan kumar, जिन्होंने बताया कि Patna जिलाध्यक्ष के चुनाव में इन्होंने अहम भूमिका निभाई और साथ ही साथ जिस तरह से Patna की नई जिलाध्यक्ष स्तुति कुमारी को चुना गया, इससे ये काफ़ी खुश भी है। साथ ही साथ bihar की राजनीति पर भी इन्होंने अपना जवाब दिया है और जमकर tejashwi yadav को खरी खोटी सुनाई है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज़्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।